नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि एनसीबी के जो जोनल डायरेक्टर थे Sameer Wankhede, अब उन्होंने इसे ले एनसीएससी पर जो है शिकायत दर्ज करवाई थी Nawab Malik के खिलाफ, जहां पर उन्होंने कहा था कि Nawab Malik ने उन पर अत्याचार किया है, उनकी जाति और धर्म पर सवाल खड़े किए हैं। अब इसे ही लेकर आपको बता दें कि आयोग काफी ज्यादा सख्त नजर आई और आयोग ने अपनी तरफ से Mumbai Police को सख्त दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। आयोग ने साफ शब्दों में बात कही है कि Mumbai Police को अब एनसीपी के कैबिनेट मंत्री Nawab Malik के ऊपर सात दिन के अंदर एफआईआर दर्ज करना होगा। जी जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। आपको बता दें कि ये जो मामला है ये इस वक्त और भी ज्यादा तूल पकड़ता नजर आ रहा है, क्योंकि जब लगता है ये मामला शांत हो गया है उसी वक्त इस मामले में एक अलग एक अलग जो है आप, आपको बता दें एक चैप्टर देखने के लिए मिलता है। अब इसी को लेकर Mohit Kamboj ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि किस तरीके से आयोग ने इसे लेकर सख्ती बरतते हुए अब इस पूरे मामले को लेकर Mumbai Police को दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं, जिसके तहत अब सात दिनों के अंदर महाराष्ट्र के जो ये कैबिनेट मंत्री है Nawab Malik, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज होनी है। साथ ही साथ Mohit Kamboj ने यह भी लिखा है कि ये तो बस शुरुआत है, this is just the beginning. इसके साथ उन्होंने अपना जो ट्वीट है इसे एंड किया है। यानी साफ तौर पर आने वाले वक्त में अगर Mohit Kamboj की ट्वीट के हिसाब से बात करें तो आने वाले वक्त में Nawab Malik की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ती नजर आएगी, क्योंकि अगर ये शुरुआत है तो अगर आने वाले वक्त में क्या कुछ Nawab Malik को देखने के लिए मिल सकता है। अब ऐसे में आपको बताएं कि आखिर ये पूरा मामला क्या है और आखिर में ऐसा कौन सा एक अहम मुद्दा था जिसे लेकर Sameer Wankhede ने एनसीएससी में जो है शिकायत की थी, आखिर क्या था वो अहम मुद्दा, आइए आपको इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बता देते हैं। दरअसल Sameer Wankhede ने राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एनसीएससी में शिकायत करी थी। उन्होंने कहा था कि Nawab Malik उनके खिलाफ अत्याचार करते हैं। वानखड़े पहले नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में थे। उन्होंने मलिक के दामाद के खिलाफ कार्रवाई की थी, जिसके बाद उस कार्रवाई की वजह से जो Nawab Malik के दामाद थे समीर खान, उन्हें नौ महीने जेल में बिताना पड़ा था और इसी का खुन्नस Nawab Malik उन पर निकालते नजर आए थे। हर चीज को लेकर सवाल किया उन्होंने, उनकी इनकम को लेकर, कपड़ों को लेकर, जूते को लेकर, जाति को लेकर, उनके कास्ट, अब हर चीज पर जो है सवाल खड़े किए गए। उनके परिवार को प्रताड़ित किया गया, मेंटली टॉर्चर किया गया। जितना है प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया, प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा Twitter का इस्तेमाल किया गया, अलग-अलग ट्वीट किए गए और हर मामले में उनके परिवार को घसीटा गया और कहीं ना कहीं मेंटली इन्हें प्रताड़ित किया गया था। और इसी मामलों को लेकर जो है वो यानी Sameer Wankhede आयोग के पास गए थे। अब बता Nawab Malik ने वानखड़े की जाति और धर्म से जुड़े मुद्दों को उठाना शुरू कर दिया था। मलिक ने आरोप लगाया था कि Sameer Wankhede मुस्लिम थे, अनुसूचित जाति जो महार समुदाय है उसके नहीं थे, इसी फर्जी उन्होंने कहा कि जो उनके जमा जो उनका जन्म प्रमाण पत्र है ये फर्जी जो है जाति प्रमाण पत्र और जन्म प्रमाण पत्र है और वानखड़े ने यूपीएससी की परीक्षा इन्हीं फर्जी डॉक्यूमेंट्स के तौर पर क्रैक की है। मलिक के आरोपों के आधार पर वानखड़े की जाति की जांच के लिए महाराष्ट्र में कास्ट सिक्योरिटी कमेटी बनाई गई थी। आपको बता दें जिसके बाद Sameer Wankhede ने एनसीएससी आयोग से जो है संपर्क किया था। मलिक के आचरण की जांच करने और प्रेस कॉन्फ्रेंस और जनसभाओं के साथ साथ उनके और उनके परिवार के खिलाफ सोशल मीडिया पोस्ट द्वारा किए गए उत्पीड़न, जाति के दुरुपयोग और अत्याचारों के खिलाफ कार्रवाई करने की उन्होंने मांग की थी, जिस पर अब आयोग कार्रवाई को लेकर सख्ती बरतते नजर आ रही है और साफ तौर पर उन्होंने कह दिया है कि अब महाराष्ट्र पुलिस को कैबिनेट मंत्री Nawab Malik के खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा और एफआईआर उनके नाम पर दर्ज करना पड़ेगा। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग में की गई शिकायत में यह भी कहा गया था कि वानखड़े उनका परिवार हमेशा हिंदू था और हिंदू रहेगा। वानखड़े ने शिकायत में कहा है कि हम कभी भी आस्था या व्यवहार से मुस्लिम नहीं रहे, हमने शुरुआत से ही धार्मिक रूप से ही हम हिंदू थे, हिंदू है और हिंदू धर्म का पालन किया है, आज भी मैं वही कर रहा हूँ। जाति प्रमाण पत्र फर्जी साबित करने के लिए Nawab Malik ने जो है उन्हें आ, उन्होंने आस्था पर उनके सवाल उठाए थे, जिसे लेकर Sameer Wankhede ने कहा कि उनके आस्था पर सवाल उठाना बेतुका है और बदले की भावना से भरा है, क्योंकि उनके दामाद को उन्होंने यानी Sameer Wankhede ने गिरफ्तार किया था और यही कारण है कि इस तरीके के बेतुका इल्जाम, इस तरीके के बेतुका सवाल जो है Nawab Malik Sameer Wankhede के ऊपर खड़े करते नजर आ रहे हैं। Sameer Wankhede ने आयोग से एसआईटी के आचरण और साथ ही साथ मलिक द्वारा किए गए उत्पीड़न की जांच की मांग करने के जो है मांग की है। उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले में जांच होनी चाहिए, साथ ही साथ एसआईटी टीम जिसका गठन किया गया था ये सब मामले की जांच करने के लिए जो Nawab Malik ने Sameer Wankhede के ऊपर आरोप लगाए थे उसको लेकर भी उन्होंने कहा है कि एसआईटी का जो आचरण है वो भी सही नहीं है और इसे लेकर जो है जांच, इस निष्पक्ष जांच की उन्होंने मांग की है। असल में आपको बता दें कि Sameer Wankhede की चाची गुनफाबाई गंगाधर भालेराव ने भी आयोग से संपर्क किया था और मलिक द्वारा लगाए गए आरोपों पर वानखड़े की चाची ने 9 नवंबर 2021 को मुकुंदवाड़ी औरंगाबाद पुलिस स्टेशन में जो है अनुसूचित जातियों के खिलाफ अत्याचार का जो शिकायत है उसे दर्ज करवाई थी। हालांकि 27 दिसंबर को शिकायत में फिर से एसआईटी के पास इसे भेज दिया गया था और मौसी के शिकायत के में अपना बयान दर्ज कराने के लिए Mumbai की बोरीवाल पुलिस स्टेशन भी बुलाया गया था। आपको बता दें जिसके बाद जो वानखड़े हैं उन्होंने अपनी शिकायत में ये कहा कि उनकी चाची एक वरिष्ठ नागरिक है, साथ ही साथ एक कैंसर पीड़ित रोगी है, वो औरंगाबाद में रहती है और ऐसे में अपना बयान दर्ज कराने के लिए उन्हें Mumbai जा पाना बिल्कुल भी जो है उनके समर्थन में नहीं है, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि एक कैंसर पीड़ित व्यक्ति है और ऐसे में उनका ट्रैवल कर पाना जो है मुमकिन नहीं है। लिहाजा उन्होंने फ़ोन और ईमेल के जरिए कांटेक्ट किया जा सकता है या फिर पुलिस स्टेशन से किसी को भेजकर उनका बयान दर्ज करवा लिया जा सकता है क्योंकि उनका जाना बिल्कुल भी नामुमकिन था। लेकिन उनके अनुरोध पर ध्यान नहीं दिया गया। एसआईटी ने बयान भी दर्ज नहीं किया। यह जांच में एसआईटी की गलती और दुर्व्यवहार को साबित करता है कि किस तरीके से एसआईटी Sameer Wankhede द्वारा किए गए मांग, उनके परिवार द्वारा किए गए जो आपको बता दें कि जो बयान है उसे भी दर्ज नहीं किया जा रहा है, उनकी बातों को दरकिनार कर दिया गया है और यही इस पूरे मामले में दिखता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि Sameer Wankhede ने निष्पक्ष जांच दल का गठन करने की मांग की है। साथ ही उन्होंने Nawab Malik को लेकर भी बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि Nawab Malik जो है वो कैबिनेट मंत्री है महाराष्ट्र में और उनके हाथ में पावर है और पैसा है, ऐसे में किसी भी जांच को वो बहुत ही अच्छे तरीके से प्रभावित कर सकते हैं और किसी भी जांच को प्रभावित करने से बचाने के लिए यही बेहतर होगा कि इस निष्पक्ष जांच दल का गठन किया जाए, जहां पर जांच करके पूरे मामले के जो फैसला है वो निकलकर सामने आए। आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि आयोग द्वारा जो है एक स्वतंत्र जांच दल का गठन होना चाहिए और आयोग जो है एसआईटी की सुनवाई की अगली तारीख ने उन्होंने तय करके रखा है जो है सात मार्च, और सात मार्च से पहले जो एसआईटी टीम का गठन किया गया था इस पूरे मामले की जांच के लिए, उन्हें अपनी रिपोर्ट सौंपनी पड़ेगी। अब ऐसे में सभी को इंतजार है कि आखिर इस रिपोर्ट में क्या कुछ निकल कर आता है, क्योंकि जिस तरीके से Nawab Malik ने कॉन्स्टेंटली Sameer Wankhede और उनके परिवार को प्रताड़ित किया था, मेंटली टॉर्चर किया था, उनके परिवार के खिलाफ जो है बयान देते नजर आए थे, ये सच में उनके लिए काफी ज्यादा डिस्टर्बिंग था। और ऐसे में एसआईटी के इस पूरे आप कह सकते हैं कि जांच में क्या कुछ निकल कर सामने आता है ये तो आने वाले वक्त में साफ हो जाएगा। लेकिन ये बात भी साफ है कि Nawab Malik की जिस तरीके से करतूत थी, जिस तरीके से Nawab Malik बयान देते नजर आए थे, ऐसे में Nawab Malik की मुश्किलें अब आने वाले वक्त में और भी ज्यादा बढ़ती नजर आएगी, क्योंकि ये तो Mohit Kamboj के हिसाब से सिर्फ शुरुआत है। अब ऐसे में आपको बता दें कि जिस तरीके से Nawab Malik लगातार बयानबाजी कर रहे थे, लगातार जो है टिप्पणी कर रहे थे, इसे लेकर Sameer Wankhede के जो पिता है Dnyandev Wankhede, वो भी गए हुए थे, कोर्ट का दरवाजा उन्होंने खटखटाया था और कहा था कि किस तरीके से बेतुके बयान देके उनके परिवार के ऊपर जो है उनकी इमेज खराब करने की कोशिश की जा रही है, मानहानि का मुकदमा भी दर्ज कराया गया था। बहुत सारी चीजें जो है देखने के लिए मिली थी। कोर्ट की तरफ से भी सख्त आदेश जारी किए गए थे कि Nawab Malik Sameer Wankhede उनके परिवार से जुड़े किसी भी बयान को नहीं देंगे सार्वजनिक तरीके के, सार्वजनिक तौर जो है तौर पर ना ही उसे लेकर कोई भी टिप्पणी करते नजर आएंगे। लेकिन Nawab Malik नहीं माने और Nawab Malik जब Sameer Wankhede का एक कार्यकाल का जो समय था वो समाप्त हो गया, उसके बाद भी वो लेकर उसे टिप्पणी करते नजर आए थे और कह रहे थे कि महाराष्ट्र में उन्हें लेकर लॉबिंग हो रही है और जितने भी BJP के वरिष्ठ नेता है जो महाराष्ट्र में है वो चाहते हैं कि जो नवाब जो Sameer Wankhede है वो Sameer Wankhede एनसीबी में वापस लौट आए, इसे लेकर पूरी कोशिश की जा रही है, उन्हें या तो हटाया नहीं जा रहा है या तो रखा नहीं जा रहा है, इसे लेकर जो है षड्यंत्र रचा जा रहा है, मेरे खिलाफ षड्यंत्र रचा जा रहा है, Sameer Wankhede ऐसा कहते हैं। इस तरीके से उन्होंने कई सारे जो है आरोप लगाए थे Sameer Wankhede के वक्त भी, उस वक्त भी जब उन्होंने कोर्ट के जो है द्वारा दिए गए आदेशों का भी पालन नहीं किया था। कोर्ट के द्वारा ये कहा गया था वो किसी तरीके की टिप्पणी नहीं करेंगे, लेकिन कोर्ट के आदेशों की भी अवहेलना उन्होंने की थी। यानी साफ तौर पर लगातार जो है इसी तरीके के वो बयान देते नजर आए थे और Sameer Wankhede को उन्होंने किसी भी वक्त नीचे दिखाना जो है नीचा दिखाने से अपना पला नहीं झाड़ा। जब भी उन्हें मौका मिलता वो Sameer Wankhede के ऊपर कीचड़ उछालते नजर आए थे।
अब इसे ही लेकर एनसीएससी यानी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग जो है वो सख्त नजर आ रही है और साफ तौर पर Mumbai Police को भी कह दिया है कि सात दिन के अंदर Nawab Malik जो महाराष्ट्र में एनसीपी के कैबिनेट मंत्री हैं उनके खिलाफ केस दर्ज होना चाहिए, एफआईआर दर्ज होना चाहिए। अब ऐसे में Mumbai Police इसे लेकर क्या कुछ करती है, Mumbai Police इसे लेकर एफआईआर दर्ज करती है या फिर आयोग अपनी तरफ से कुछ और कार्रवाई करता नजर आता है, ये तो आने वाले वक्त में साफ हो जाएगा। तब तक के लिए इस पूरे मामले पर, इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।